uttarpradesh के जनपद हमीरपुर के किसानों को नहरों का पानी उनके खेतों तक पहुंचाने के लिए सरकार प्रतिवर्ष रजवाहों और माइनरों की सिल्ट की सफाई करवाती है, ताकि माइनरों का पानी हेड से टेल तक पहुंच सके। किसानों का कहना है कि प्रत्येक वर्ष रजवाहों और माइनरों की सफाई के नाम पर खाना पूर्ति करके शासन के करोड़ों रुपए को चूना लगाया जाता है। इसके साथ यह भी आरोप लगाया है कि समय पर नहरों व माइनरों में पानी न आने और टेल तक पानी न पहुँचने से किसानों के पलेवा नहीं हो पाते, जिससे किसानों में भारी आक्रोश है। किसानों ने जिला अधिकारी से जांच कर कार्यवाही करने की मांग की है।
कई जगह सफाई भी नहीं हुई और जहाँ तक टेल होता है उसका अंत होता है उसके आधे बीच से सफाई होती है, आधे बीच से छोड़ देती जी लोग। और रही बात, और हर साल का नियम है, इस साल तो कुछ किया है नहीं, पिछली साल जो है इनने कम दो सौ मीटर तक किया होगा बस, बाकी जी लोग करते नहीं हैं। प्रशासन कोई ध्यान नहीं दे रहा, ना सिंचाई विभाग वाले की कहाँ पानी आ रहा, कहाँ जा रहा, कहाँ कटी है, कहाँ है। कई जगह बेफालतू पानी आ रहा और किसान बेचारे परेशान है, कई जगह पानी भी नहीं आ रहा खेतन।
निकली हैं दोनों तरफ गाँव के तो माइनरों की सफाई हुई है?
माइनरों की सफाई की क्या कहते हैं, सफाई तो इतनी अच्छी होती है कि कहीं पानी नहीं पहुंचता टेल तक, टेल तक क्या हमारे खेत तक नहीं पहुंचता, आधा अधूरा आता, एक बार आता फिर पूरी साल गायब रहता है। अब इसकी कौन जिम्मेदार है, इसका हमें कुछ पता नहीं है कि प्रशासन जिम्मेदार है कि माइनर जिम्मेदार है, कौन जिम्मेदार है। अब जगह जगह कटा पड़ा है, कोई सुधार है, कोई देखे तो यहाँ सुधार हो।
तो सफाई जो हुई है कहाँ तक हुई है?
सफाई कहाँ तक हुई, कहीं तक नहीं हुई है। वहाँ से देख लो, कहीं से भी देखो तो नहर से निकलते माइनर थोड़ी सा आगे हुआ नहर पर बस, बाकी नहर के बाद यहाँ पूरा जम
एक जो आपके गांव से लगा हुआ
आधे दूर तक टेल तक नहीं हुई है। और मैंने कहा था कि सही ढंग से सफाई की तो उन्होंने बोले हमको तो भाई ऐसी याद ऐसे ऊपर ऊपर फेरने का, हम ढंग से उन्होंने चारों तक नहीं उन्होंने निकाला है, पूरे पूरे नाली में चारा पड़ा हुआ है। हम कहते डीएम साहब आदेश का दे तो इसकी जांच हो जाएगी।
पौड़ेरा माई वो गोविंदपुर माइनर की बिल्कुल सफाई नहीं हुई है। किसान परेशान है, जहाँ तहाँ कटा फटा पड़ा है, पानी आता ही नहीं है उसमें, न सिंचाई होती है। यही हाल अतरौली माइनर का है, टेल तक पानी आज तक आया ही नहीं है कभी, बिल्कुल न उससे सिंचाई हो पाती है। बस सफाई के नाम पे खाना पूरी की जाती है और बस। अगर इसकी जांच जिला स्तरीय तक हो जाए तभी कुछ हो सकता है।